चलिए आज बनाते हैं बिल्कुल मार्केट जैसा पाव, वो भी कढ़ाई में, यानी हम बिना ओवन बनाने वाले हैं इसे, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी और टेस्टी भी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें पैन में एक कप के करीब पानी डालना है और पानी को ना हम उंगली लगाकर चेक करेंगे, यानी इतना पानी गर्म होना चाहिए ना जिसे हम आसानी से छू पाए। और अब हम इसे एक कटोरी में डाल देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच के करीब चीनी डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, यानी तब तक मिक्स करना है जब तक चीनी अच्छी तरीके से इसमें पिघल नहीं जाती। अब हम इस पानी में दो बड़ी चम्मच के करीब ईस्ट डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर कम से कम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इस ईस्ट जो है ना फुलाने का काम करेगी हमारे पाव को। तो अब हम क्या करेंगे, दो कप के करीब मैदा ले लेंगे और इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लेंगे, जो कि मैंने one by half table spoon के करीब डाला है। और अब हम इसे अच्छी तरीके से मैदा के साथ मिक्स कर लेंगे। तो चलिए अब हम ईस्ट की तरफ चलते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि ईस्ट बहुत ही अच्छी तरीके से फर्मेंट हो गया है। अगर आपका ईस्ट इस तरीके से ना फूले तो आप ना यहीं पे अपने पाव बनाने के प्रोसेस को बंद कर दीजिए, क्योंकि आपका पाव नहीं फूलेगा। ईस्ट ना हमें अच्छे क्वालिटी का लेना है, जो कि आपको किसी भी सुपर मार्केट में ईजिली मिल जाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा ईस्ट का पानी डालते जाएंगे और इसे पहले अच्छी तरीके से इकट्ठा कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने दो बार में सारे पानी को डाल के मिक्स कर लिया है। तो अब ये अच्छी तरीके से डो इकट्ठा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे जो रूम टेम्परेचर पे पानी होता है ना, मैंने वही पानी लिया है जो कि वन बाई फोर्थ कप के करीब है। आपको यहाँ पे दो तीन बड़ी चम्मच पानी ज़्यादा भी लग सकता है, ज़रूरी नहीं है कि उतना ही पानी लगे। और पानी डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से पटकेंगे और अच्छी तरीके से मसल लेंगे कुछ इस तरीके से। स्टार्टिंग में मैं इस डो को ऐसे मसल रही थी ना, तो ये डो टूट जा रहा था। अब आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से बाइंडिंग आ गई है, यानी अभी यह टूट नहीं रहा है। लगभग मैंने इसे कम से कम पाँच मिनट तक ऐसे मसला है और पटका है, तब जाके ये डो इतना ज़्यादा स्मूथ हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, स्मूथ करने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच के करीब बटर। और बटर डालने के बाद अब हम इसे फिर से दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से मसल लेंगे, यानी तब तक मसलना है जब तक बटर अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं हो जाता, यानी मैदा को अच्छी तरीके से बटर एब्जॉर्ब नहीं कर लेता तब तक। और अब आप देख सकते हैं कि हमारा डो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो गया है। तो अब हम इसे कुछ इस तरीके से कर लेंगे।
और अब हम एक कटोरी को तेल से ग्रीस कर लेंगे और तैयार किया हुआ डो डाल देंगे और ऊपर से फिर से तेल से ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसे ढककर कम से कम दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। आपने यहाँ पे इसे किसी गर्म जगह पे रखिएगा जिससे नहीं है बहुत ही जल्दी फूल जाएगा।
और
और दो घंटे बाद अब आप देख सकते हैं कि डो बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गया है। अगर आपका ईस्ट अच्छा होगा तो डो इसी तरीके से फूलेगा। पाव बनाने में ज़्यादा मेहनत नहीं है, बस ईस्ट अच्छा होना चाहिए तो आपका पाव ईजिली बन जाता है। अब हम इसे पंच कर लेंगे और इसके बाद हम बाउल से इसे अलग करेंगे और इसे ना कट कर लेंगे। मैंने इसे ना नौ भागों में यानी नौ पार्ट्स में कट किया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक पार्ट्स लेंगे और कुछ इस तरीके से टक करते हुए इसे स्मूथ कर लेंगे। तो बस हमारा एक बॉल्स तैयार है। तो हम कोई भी बेकिंग टिन को जो स्क्वायर शेप का होगा उसे तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद हम जो बॉल्स तैयार करके रखे थे ना हमने, वो डाल देंगे। और इसी तरीके से मैंने नौ बॉल्स तैयार किए, हम सभी को इस बेकिंग टिन में डाल देंगे। और अब हम इसे ढककर कम से कम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये और भी ज़्यादा फूल जाए। और आधे घंटे बाद अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गया है तो हम इसके ऊपर से दूध अच्छी तरीके से ब्रश की सहायता से ग्रीस कर देंगे और इसे ना कोई भी गर्म कढ़ाई में डाल देंगे। मैंने यहाँ पे कढ़ाई के अंदर नमक और कोई भी स्टैंड या फिर कटोरी आप डाल सकते हो, मैंने स्टैंड डाला है और इस पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे बेक कर लेंगे और इसके बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे और 25 टू 30 मिनट्स के लिए इसे फिर से बेक कर लेंगे। आप बीच-बीच में चेक भी कर सकते हो, चूँकि हम इसे कढ़ाई में बना रहे हैं तो इसका कलर है ना माइक्रोवेव की तरह तो नहीं आएगा, हल्का सा कलर आएगा।
अभी।
यह बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो हम इसे कढ़ाई से अलग करेंगे और इसे एक गीले कपड़े से ढककर छोड़ देंगे एक मिनट के लिए। और इसके बाद हम बटर से ग्रीस करेंगे और किनारों से ना ऐसे कोई भी नुकीले चीज़ से हम इसे स्क्रैच कर देंगे जिससे बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। और हमने तेल भी लगाया था, उससे तो और ही आसानी से निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं होता है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा पाव कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है और बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है। तो चलो बाय।